Friends, welcome back to our YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट मुंह में घुल जाने वाली mithai ki recipe. इस मिठाई को बनाने के लिए आपको न मावा, न चाशनी, ना ही पनीर की ज़रूरत है और ना ही आपको इसको घंटों पकाना है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी मिठाई बन करके तैयार हुई थी फ्रेंड्स, मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ। और इस मिठाई को बनाने के लिए हम सिर्फ 2चम्मच घी का यूज़ करेंगे। तो आप इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये mithai ki recipe ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही सॉफ्ट ये मिठाई बन करके तैयार हुई थी फ्रेंड्स और खाने में एकदम ये मावे की बर्फ़ी जैसी लग रही थी। तो आप इस वीडियो को जो है एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये मिठाई जो है ज़रूर पसंद आएगी। तो सबसे पहले इस मिठाई को बनाने के लिए हम गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और गैस की फ्लेम को आपको एकदम लो रखना है। इसमें हम 1 चम्मच हम देसी घी हम डाल देंगे। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि इस मिठाई को हम सिर्फ 2चम्मच घी में बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पहले 1 चम्मच घी डाल दिया है, 1 चम्मच घी हम बाद में हम यूज़ करेंगे। और अब इसमें हम 1 कटोरी हम सूजी हम डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर ये बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है, मोटी वाली सूजी है, तो आप उसको जो है एक बार मिक्सी में पीस लीजिएगा। तो इस तरह से सूजी जो है बारीक हो जाएगी। और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसको हम 3 से 4 मिनट के लिए हम भून लेंगे ताकि जो सूजी का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो आप ध्यान रखिएगा कि इसका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस इसका कच्चापन हमें ख़त्म करना है। अगर आप इसका कलर चेंज कर देंगे ना तो जो आपकी मिठाई है वो ब्राउन कलर की बन करके तैयार होगी, वाइट नहीं बनेगी। इसको हम धीमी आंच पर जो है लगातार चलाते हुए हम सूजी को हम भून लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको जो है लगातार चलाते हुए 3 से 4 मिनट के लिए भून लिया है। सूजी हमारी अच्छे से भुन गई है, इसका कच्चापन ख़त्म हो गया है, लेकिन इसका कलर देखिए मैंने चेंज बिल्कुल भी नहीं किया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। सूजी को हम साइड में हम रखेंगे और गैस पर हम फिर से वही कढ़ाई हम चढ़ाएंगे और इसमें हम 3 कटोरी हम दूध हम डाल देंगे। तो मैंने जिस कटोरी से सूजी को नापा था तो उसी कटोरी से मैंने यहाँ पर नाप करके 3 कटोरी दूध जो है डाल दिया है। आप दूध जो है कोई सा भी आप ले सकते हैं, गाय का, भैंस का या पैकेट वाला, मोटा पतला कोई सा भी दूध आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आप फुल क्रीम दूध का यूज़ करेंगे तो आपकी मिठाई जो है और भी टेस्टी बन करके तैयार होगी। यहाँ पर मैंने ये पहले से उबला हुआ दूध लिया था, लेकिन ये रूम टेम्परेचर पर था। आप पहले से उबला हुआ दूध का भी यूज आप कर सकते हैं या फिर आप ऐसे कच्चा दूध का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बाद में इसे जो हमें पकाना ही है। और गैस की फ्लेम को हम हाई करके दूध में बढ़िया सा उबाल आने देंगे। तो यहाँ पर देखिए दूध में बढ़िया सा उबाल आ गया है। तो गैस की फ्लेम को हम थोड़ा सा हम धीमा कर देंगे ताकि दूध जो है वो बाहर ना गिरे। और अब इसमें हम चीनी हम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये आधी कटोरी से थोड़ा सा कम मैंने चीनी लिया है। अगर आप चम्मच से नापेंगे, जो दाल चावल खाने वाली चम्मच होती है, तो उस चम्मच से जो है मैंने यहाँ पर 5 चम्मच चीनी लिया है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप एक आध चम्मच चीनी जो है और ऐड कर सकते हैं। लेकिन 5 चम्मच चीनी में ही एकदम परफेक्ट मीठी ये मिठाई बन करके तैयार हुई थी। तो इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और चीनी को मेल्ट होने तक यानी घुलने तक इसको हम पका लेंगे।
आप चाहें तो इसको मीठा करने के लिए आप चीनी की जगह पर आप इसमें मिश्री का यूज आप कर सकते हैं। मिश्री से भी जो ये मिठाई एकदम परफेक्ट मीठी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर देखिए चीनी जो है बढ़िया से घुल गई है। तो अब इसमें जो है हम फ्लेवर के लिए इसमें हम इलायची का पाउडर हम डालेंगे। तो जो छोटी वाली इलायची होती है ना, तो मैंने चार छोटी इलायची के दानों को जो है निकाल करके पीस लिया था और इसमें हम एक कटोरी हम मिल्क पाउडर हम डालेंगे। तो आप ध्यान रखिएगा कि आप एक ही कटोरी से जो है सारा मेजरमेंट करिएगा तो आपकी मिठाई एकदम परफेक्ट बनेगी, मैंने पहले भी बताया है। तो एक कटोरी सूजी के लिए इसमें हम एक कटोरी हम मिल्क पाउडर हम डालेंगे। तो गैस की फ्लेम को आपको एकदम धीमा रखना है और थोड़ा थोड़ा करते हुए मिल्क पाउडर डालते जाएंगे, इसको अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे, क्योंकि अगर हम एक साथ हम मिल्क पाउडर डालेंगे ना तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। इस मिठाई को बनाने के लिए आप स्किम्ड मिल्क पाउडर का ही यूज़ करिएगा, इससे जो है एकदम मावे जैसा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें जो हमने सूजी को भून करके रखा था ना, तो थोड़ा थोड़ा हम सूजी हम डालते जाएंगे और इसको हम अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे। गैस की फ्लेम को आपको लो ही रखना है। अगर आप गैस की फ्लेम को आप हाई रखेंगे ना तो सूजी जो है बहुत ही जल्दी ड्राई होने लगती है और आप इसको अच्छे से मिक्स नहीं कर पाएंगे और इसमें गुठली बनने लगेगी। आप चाहें तो जब सूजी आप डालें तो आप गैस को बंद भी कर सकते हैं। जब आप सूजी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लें तब आप गैस को आप ऑन करके इसको आप पका सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि ये मिठाई जो है सूजी और दूध से बन करके तैयार हुई है तो इसका टेस्ट जो है हलवे जैसा आएगा। हलवे जैसा बिल्कुल भी नहीं लगता है, एकदम मावे की बर्फ़ी जैसा टेस्ट आता है।
आप चाहें तो इसमें मिल्क पाउडर की जगह पर आप इसमें एक कटोरी खोया आप डाल सकते हैं, यानी मावा। कहीं कहीं इसको मावा बोलते हैं और कहीं कहीं इसको खोया बोलते हैं, लेकिन खोया फ्रेंड्स काफ़ी महंगा मिलता है और मिल्क पाउडर जो है आपको उससे सस्ता पड़ेगा और ये आपको किसी भी किराना स्टोर पर जो है आसानी से मिल जाएगा। लेकिन आपको खाने में बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि इसमें खोया नहीं मिल्क पाउडर पड़ा है, क्योंकि इसका टेस्ट मिल्क पाउडर का ना एकदम खोए जैसा आता है। लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि आप जो है
स्किम्ड मिल्क पाउडर लीजिएगा, आप डेयरी वाइटनर का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। मिल्क पाउडर ख़रीदते समय आप पैकेट पे आप देख लीजिएगा, अगर उस पर स्किम्ड मिल्क पाउडर लिखा है तो आप वो मिल्क पाउडर आप ले सकते हैं। स्किम्ड मिल्क पाउडर का ही यूज़ करिएगा। स्किम्ड मिल्क पाउडर से जो है मिठाइयाँ बहुत ही अच्छी बनती हैं, एकदम मावे जैसा टेस्ट आता है। तो आप डेयरी वाइटनर का यूज़ बिल्कुल भी मत कीजिएगा। जब आप मिल्क पाउडर ख़रीदें तो आप पैकेट पे आप देख लें कि उस पर डेयरी वाइटनर लिखा है कि स्किम्ड मिल्क पाउडर लिखा है, तो आप स्किम्ड मिल्क पाउडर ही ख़रीदिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारी सूजी को जो है डाल दिया है और मैंने गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है। लो फ्लेम पर इसको हम लगातार चलाते हुए तब तक हम पकाएंगे जब तक कि एकदम डो के फॉर्म में ना आ जाए। तो आप देख रहे होंगे कि कुछ ही मिनटों में जो है सूजी सारा दूध को जो है अब्जॉर्ब कर लिए, ये काफ़ी थिक हो गई है। तो अब आप गैस की फ्लेम को आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, यानी लो टू मीडियम आप रख सकते हैं और इसको हम थोड़ी देर हम और पका लेंगे जब तक कि ये कढ़ाई को जो है छोड़ने ना लगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा मिश्रण जो है काफ़ी ड्राई हो गया है और ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो अब इसमें हम एक चम्मच हम देसी घी हम डाल देंगे। तो मैंने एक चम्मच घी पहले डाला था और एक चम्मच घी हम अब डाल देंगे। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, लेकिन इस तरह से घी डालने से ना फ्रेंड्स मिठाई में जो है काफ़ी बढ़िया सी शाइन आएगी और टेस्ट तो बढ़ेगा ही।
इसको हम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक हम और पका लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको एक मिनट तक जो है पका लिया है। एकदम बढ़िया से ये कढ़ाई को छोड़ने लगा है और डो के फॉर्म में आ गया है। तो बस गैस को बंद कर देंगे और इसको यहाँ पर हम एक प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो यानी यहाँ पर जो है इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। इसको हम हल्का सा हम ठंडा कर लेंगे। हमें इसे इतना ठंडा करना है ताकि इसको जो है हम हाथों से हम छू पाएँ। पूरी तरीके से आपको जो है इसको ठंडा नहीं करना है, हल्का सा जो है मिश्रण हमारा गर्म होना चाहिए। तो ये देखिए बढ़िया से ये ठंडा हो गया है। अभी ये हल्का गर्म है, तो हल्के गर्म में ही इसको इस तरह से हम हथेलियों से मसल मसल करके हम गूँथ लेंगे ताकि ये थोड़ा सा चिकना हो जाए, सॉफ्ट हो जाए। अगर ये हाथों में चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा जो है घी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अच्छे से मसल लिया है, एकदम सॉफ्ट सा हमारा डो बन करके तैयार हो गया है। तो हाथों को हम क्लीन कर लेंगे और फिर आप हाथों में थोड़ा सा तेल या घी लगाकर हाथों को आप चिकना कर लें ताकि ये चिपके नहीं। और थोड़ा सा आप पोर्शन लें नींबू के साइज़ के इतना, इस तरह से आप इसको राउंड कर लें। इसके आप छोटे छोटे बॉल्स बना करके आप तैयार कर लें। आप चाहें तो इसको आप थोड़ा सा बड़ा भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं इसको जो है थोड़ा सा छोटा छोटा ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर इस तरह से इसको हम रोल कर लेंगे और थोड़ा सा इसको हम चिपटा कर देंगे। और इसी तरीके से हम सारे पेड़े पहले हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे पेड़े बना लिए हैं और इसमें हम इस तरह से हम चाकू से हम कट का निशान हम लगा देंगे ताकि इसमें बढ़िया सी डिज़ाइन बन जाए, जो कि देखने में काफ़ी सुंदर दिखती है। आप चाहें तो बिना डिज़ाइन के भी आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं या फिर आप इसे जो है लड्डू के शेप में भी आप बना सकते हैं। मैंने इसको जो है थोड़ा सा इस तरह से फ्लैट किया है, इस तरह से मैंने इसमें डिज़ाइन बनाया है, इससे देखने में काफ़ी अच्छा दिखता है। और अब हम अपनी मिठाई को जो है थोड़ा सा हम सजा देते हैं ताकि देखने में और भी अच्छी लगे। आप चाहें तो इसमें चांदी का वर्क आप लगा सकते हैं। मैं इसमें जो है थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर भी इसमें लगा रही हूँ और इसमें हम थोड़ा सा जो है हम पिस्ता के कतरन हम लगा देंगे। तो बस हमारी मिठाई जो है बन करके तैयार है। इसी तरीके से जो है हम सारी पेड़े जो है हम बना करके हम तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे पेड़े जो है बना करके तैयार कर लिए हैं। एक कटोरी सूजी में देखिए इतनी सारी मिठाई बन करके तैयार हुई है। खाने में फ्रेंड्स आपको बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि ये मिठाई जो है सूजी से बन करके तैयार हुई है। एकदम मावे जैसा टेस्ट आता है, तो आप भी एक बार ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट ये मिठाई बन करके तैयार हुई है, बहुत ही टेस्टी बनी थी फ्रेंड्स। तो आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो फ्रेंड्स तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक ज़रूर करिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो कल मिलते हैं ऐसी ही एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.